Hello friends, welcome to my YouTube channel school of knowledge. आज मैं आपके लिए सूक्ष्म शिक्षण से संबंधित पाठ्य योजना को लेकर आई हूँ और आज का हमारा कौशल है प्रस्तावना कौशल। आइए देखते हैं कि प्रस्तावना कौशल के लिए पाठ्य योजना कैसे तैयार करेंगे। प्रस्तावना कौशल के लिए जैसे हर विद्यालय का अपना अपना फॉर्मेट होता है, तो हमारे यहाँ का विद्यालय का ये फॉर्मेट था कि हम दोनों ही चीजें, एक और प्रश्न उत्तर और दूसरी ओर कौशल के घटक, ये दोनों ही चीजें हम आमने सामने लिखते थे ताकि जब आपकी कॉपी का मूल्यांकन हो तो आसानी से मूल्यांकन किया जा सके। ठीक है, तो ये अपने अपने विद्यालय का फॉर्मेट होता है, आप अपने विद्यालय के हिसाब से बनाइएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं कि सूक्ष्म शिक्षण पाठ प्रस्तावना कौशल के लिए कैसे तैयार करेंगे पाठ्य योजना। तो इसमें सबसे पहले ऊपर हम लिखते हैं प्रस्तावना कौशल संख्या, उसके बाद लिखेंगे छात्र अध्यापक या छात्र अध्यापिका का नाम। विद्यालय का नाम नहीं लिखा जाता है क्योंकि ये शिक्षण कार्य जो प्रशिक्षण होता है ये आपके अपने विद्यालय में होता है जहाँ से आप पढ़ाई कर रहे होते हैं। उसके बाद हम एक टेबल बनाते हैं जिसके अंतर्गत ये पांच बिंदुओं को लिखा जाता है। पहला है दिनांक। दिनांक वो दिनांक होता है जिस दिन आप शिक्षण कार्य करेंगे। उसके बाद नंबर आता है कक्षा का, तो ये कक्षा छह के लिए है। विषय इसका गणित है। चक्र एक और अवधि जो है छह मिनट है। जितने भी कौशल होते हैं उनकी अवधि छह मिनट होती है। तो प्रस्तावना कौशल के लिए उसके बाद हम लिखते हैं प्रकरण। प्रकरण यहाँ पे हम नहीं लिखा जाता है, प्रकरण अभी हम यहाँ पे अभी कुछ भी नहीं लिखेंगे। हम ऐसे तो हमारा प्रकरण आया था, लेकिन जब आप क्लास में टीचिंग के लिए जाते हैं तो आप कुछ भी नहीं लिखते हैं। ठीक है, और वैसे अब और दूसरी चीज, ये प्रस्तावना कौशल का क्या मतलब होता है? प्रस्तावना कौशल का मतलब होता है कि जिसे इंट्रोडक्टरी कौशल भी कहते हैं। तो प्रस्तावना कौशल का मतलब होता है कि बच्चों के पास जो पूर्व ज्ञान है उसको नवीन ज्ञान से जोड़ना। तो इसलिए प्रस्तावना कौशल में पूर्व ज्ञान को जरूर लिखा जाता है। ठीक है, तो हम यहाँ पे पूर्व ज्ञान भी लिख देते हैं कि छात्रों को अपने आसपास पाई जाने वाली आकृतियों की सामान्य जानकारी है। ठीक है, उसके बाद हम क्या करते हैं, एक टेबल बनाते हैं जिसके अंतर्गत ये तीन बिंदु होते हैं, तीन कॉलम, जिसमें पहला होता है क्रम संख्या, दूसरा छात्र अध्यापक या छात्र अध्यापिका कथन और तीसरा होता है छात्र कथन। फिर शिक्षिका प्रश्न करती है कि एक निश्चित लंबाई वाले रेखा को क्या कहते हैं, तो बच्चे क्या जवाब देंगे, उसे रेखा खंड कहते हैं। ठीक है, तो बच्चों ने आंसर कर दिया। अब आप क्या करेंगे, इस रेखा खंड को लेंगे और उससे एक नया सवाल बनाएंगे कि रेखा खंडों के द्वारा क्या बनाया जा सकता है। तो बच्चे क्या बता देंगे कि उस रेखा के द्वारा विभिन्न आकृतियां बनाई जा सकती हैं। ठीक है, तो फिर आप ये वाला आंसर लेंगे और उससे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछेंगे कि कुछ आकृतियों के नाम बताइए। तो बच्चे क्या जवाब दे देंगे कि वर्ग, आयत, त्रिभुज आदि जो है विभिन्न आकृतियां जो है रेखाखंडों से बनाई जाती हैं। फिर हमने क्या ले लिया, यहाँ से वर्ग और आयत को उठा लिया कि वर्ग तथा आयत में कितनी भुजाएं होती हैं, तो बच्चे क्या बता देंगे कि वर्ग तथा आयत में चार भुजाएं होती हैं। ठीक है, फिर हमने नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ लिया कि चार भुजाओं से घिरी आकृति जिसमें आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं तथा संलग्न भुजाएं नब्बे डिग्री का कोण बनाती हैं, क्या कहलाती हैं? तो बच्चे क्या हो जाएंगे, हम मौन हो जाएंगे, उनके लिए समस्यात्मक हो जाएगा। तो हमें बच्चों से तब तक क्वेश्चन पूछना होता है कि जब तक वो बच्चे मौन ना हो जाए। ठीक है, तो अब हमारा इसका मतलब जब बच्चे मौन हो गए तो हमारा प्रकरण निकल गया। तब हम बच्चों को बताएंगे कि अब बच्चों आज हम लोग आप, आज हम आपको अवगत कराना चाहते हैं किससे, आयत से। तो अब हम जाके ऊपर प्रस्तावना, यहाँ पे जो हम प्रकरण है वहाँ पे हम लिखते हैं कि आज हम क्या पढ़ेंगे, आयत पढ़ेंगे। और हमारा नीचे उद्देश्य कथन लिखा जाता है कि बच्चों को आयत से अवगत कराना। उसका जो नेक्स्ट पेज होता है उस पर प्रस्तावना कौशल निरीक्षण तालिका बनाते हैं। उसमें पहले ऊपर लिखेंगे छात्राध्यापक या छात्राध्यापिका का नाम और नीचे लिखेंगे प्रकरण। उसके बाद हम लिखते हैं कौशल के घटकों को। तो इसमें पहला है क्रम संख्या, दूसरा कौशल के घटक और तीसरा मूल्यांकन करते हैं। तो इसमें पहला कौशल के घटक है प्रश्नों का पूर्व ज्ञान से संबंध है क्या है, तो हम आप क्वेश्चन देखिएगा तो उसमें हम कहेंगे कि हाँ है, तो यहाँ टिक कर दिया। फिर पूछा प्रश्नों में क्रम, क्या प्रश्नों में क्रमबद्धता है, तो आप देखिए कि सारे प्रश्न जो है आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, तो यहाँ मूल्यांकन में यहाँ पे टिक हो जाएगा। फिर पूछा प्रस्तावना की उपयुक्त अवधि, उपयुक्त अवधि कितने देर की है, छह मिनट की, तो क्या प्रस्तावना छह मिनट में खत्म हो गया, तो हाँ जी हाँ खत्म हो गया। फिर पूछा अध्यापक में उत्साह एवं सजगता, मतलब अध्यापक जब पढ़ा रहा था, क्वेश्चन पूछ रहा था तो एक्टिव तो था ना, ये तो नहीं कि सुस्त था, उसको फुल एक्टिव होना चाहिए, उसको बच्चों से बहुत एक्टिवली बात करना चाहिए, ठीक है। तो अगर है तो ओके, या नहीं है तो फिर नहीं भी ठीक हो जाएगा। फिर है प्रश्नों का पाठ है उसके उद्देश्यों से संबंध, जो उसमें क्या क्या मतलब, मतलब जो प्रश्न आप पूछ रहे हैं और जो आपका प्रकरण है या जो पढ़ाना है उससे लेना देना है कि या बस यही क्वेश्चन पूछ रहे हैं, तो नहीं जी हाँ जी है, तो इस पे भी ठीक हो गया, ठीक है। तो ये हो जाता है आपके कौशल के घटक और उसका मूल्यांकन का तरीका, ठीक है। अगर सपोज एक भी कोई कमी रह जाती है और कहीं किसी पे भी मूल्यांकन के समय यहाँ नहीं पे नहीं वाले पोर्शन में टिक हो जाता है, तो जो आपके सहपाठी हैं जो आपकी कॉपी की जांच करेंगे वो आपकी आलोचना करेंगे कि आप जो है क्लास में फुल एक्टिव नहीं थे, आपके अंदर उत्साह की कमी थी, या फिर आपने जो है प्रस्तावना को छह मिनट की अवधि में नहीं खत्म किया। इस तरह से करके आपको आलोचना करेंगे, साथ ही साथ आपको सुझाव भी देंगे कि आप किस तरह से अपने शिक्षण कार्य में सुधार ला सकते हैं। अगर और इस अगर आप में जो मूल्यांकन में अगर कहीं भी नहीं का निशान आ जाता है और तो इसे हम अच्छा नहीं मानते हैं, तो कहा जाता है कि आप अपने शिक्षण कार्य में सुधार करिए और फिर से आपको ये पाठ्य योजना तैयार करनी होती है और फिर से उन्हें अपने सहपाठियों के सामने प्रस्तुत करना होता है, ठीक है। तो उसके बाद आलोचना एवं सुझाव के बाद नीचे लिखते हैं हस्ताक्षर सहपाठी एवं हस्ताक्षर निरीक्षक का, और यहाँ पे आपका जो फ्रेंड आपकी कॉपी जांच कर रहा है यहाँ साइन कर देगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की पाठ्य योजना प्रस्तावना कौशल। आपको मेरी ये पाठ्य योजना कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगले lesson plan में आपसे फिर मिलूंगी, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें। Take care, bye.